I summon general Mahoraga. और ये ये क्या है? सो मैं jujutsu kaisen episode 17 आ चुका है, जिसके अंदर हमने फाइनली mahoraga vs Sukuna की बैटल विटनेस कर ली, जो मैं इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ विदाउट एनी मांगा स्पॉयलर्स। mahoraga क्या चीज है, उसकी क्या पावर्स है, उसकी स्वॉर्ड इतनी स्पेशल क्यों है, हर एक चीज। साथ में टेन शैडो टेक्निक वर्क कैसे करते हैं ये भी समझाऊंगा। साथ में how Sukuna was able to defeat Mahoraga ये भी, और साथ में इस फुद्दू ही कर सकने की बताऊंगा जो काफी ओपी है बट इसे पता ही नहीं। बोले तो इस वीडियो के अंदर काफी एक्सप्लेनेशन है, बट अगर तुमने फाइट्स को हटा के एपिसोड ध्यान से देखा हो तो तुमने रियलाइज करा होगा कि how shit the animations were. कुछ पार्ट अच्छे थे बट कुछ तो ना ना ना। बट मेरी बात सुनो, डोंट कंप्लेन अबाउट it. मैंने कल इंस्टा पे स्टोरी डाल के बता देता कि jujutsu kaisen के एनिमेशन आइदर थोड़े डाउनग्रेड होने वाले हैं या फिर एनिमे कुछ टाइम का ब्रेक पे जाने वाला है या डिले होने वाला है। रीजन बीइंग जो भी एनिमेटर्स हैं वो सारे क्विट कर रहे हैं मापा स्टूडियो। इस टॉपिक पे कंप्लीट एनालिसिस वीडियो कल आ जाएगी। वैसे तो मुझे वीडियो 16 को डालनी थी बट कल बोर्डो चैप्टर 4 आ गया और आज ये एपिसोड, तो वो वाली वीडियो कल। एपिसोड शुरू होता है जहाँ पे मैं भी समझाता है कि टेन शैडो टेक्निक वर्क कैसे करती है। जो भी टेन शैडो टेक्निक का यूजर होता है उसे पहले दो डिवाइन डॉग मिलते हैं, जो तुमने सीजन 1 के अंदर भी देखे होंगे, काला और सफेद कुत्ता। और जो डिवाइन डॉग और जो बाकी 9 बचे उनको शिकिगामी बोला जाता है। पहले वाले तो खुद ही मिलते हैं और अगर तुम्हें बाकी वालों को अक्वायर करना है तो टेन शैडो टेक्निक के ओनर को अपने डिवाइन डॉग्स के साथ उस पर्टिकुलर शिकिगामी को हराना पड़ेगा। अगर हरा दे तो वो पर्टिकुलर शिकिगामी हमारे ओनर का बन जाएगा, मतलब owner can control it. Ten shadow technique का यूजर समन तो हर एक शिकिगामी को कर सकता है बट कंट्रोल उनको ही कर सकता है जिसको उसने हराए हो। और एक ऐसा सॉर्सरर जो सारे शिकिगामी को हरा दे उसको master of ten shadow technique बोला जाता है, जो आज तक कोई भी सॉर्सरर नहीं कर पाया एक्सेप्ट फॉर वन। और ये वन कौन है? सॉरी एनिमे फैंस, मैं तुम्हें नहीं बता सकता, मांगा वालों को मालूम है। मेगुमी आगे ये बताता है कि शिकामी को हराने के लिए तुम और लोगों की भी हेल्प ले सकते हो, मतलब एक्सटर्नल हेल्प, बट उसका कोई फायदा नहीं होगा because तुमने शिकामी को डिफीट नहीं करा है तो तुम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते। आगे हमको गोजो और मेगुमी का पास्ट का सीन दिखाया जाता है, जिसके अंदर गोजो मेगुमी से पूछता है कि तेरे को पता है गोजो फैमिली और जेनिन फैमिली लड़ क्यों रही है इतने सालों से, मतलब why can't they be just friends. Megumi को पता होता नहीं और गोजो बताता है कि बहुत टाइम पहले या तो एडो या फिर कीचो पीरियड के अंदर, इवन गोजो don't remember कौन सा टाइम, बट हाँ था एक टाइम, बहुत पहले दोनों क्लैंस के हेड ने एक लड़ाई के अंदर एक दूसरे को मार दिया था। और ये जो दो हेड थे ये एग्जैक्टली गोजो और मेगुमी जैसे ही थे, मतलब जो उस टाइम गोजो फैमिली का हेड था वो एग्जैक्टली गोजो की तरह लिमिटलेस और सिक्स आइज के साथ पैदा हुआ था, और जो जेनिन क्लैन का लीडर था उसके पास भी मेगुमी की तरह एग्जैक्टली टेन शैडो टेक्निक ही थी। और जैसे मैंने अभी बताया कि वो टेन शैडो टेक्निक का यूजर किसी भी शिकामी को समन कर सकता है, बट अगर वो किसी ऐसी शिकामी को समन कर ले जिसको कंट्रोल ना कर पाए तो उसका कोई फायदा भी नहीं होता। बट इसका एक्चुअली में एक फायदा है, अगर टेन शैडो टेक्निक का यूजर मरने वाला है तो अपने ओपोनेंट को एक रिचुअल के अंदर फंसा ले और एक ऐसे शिकामी को समन कर दे जिसको जब तक वो और उसका ओपोनेंट ना हरा दे वो शिकामी नहीं मरेगा। और मेगुमी यही करता है, वो यही बोलता है कि चाहे वो हर एक शिकामी को कंट्रोल नहीं कर सकता बट वो समन हर किसी को कर सकता है। और ऐसा ही एक शिकामी है जिसको आज तक कोई भी कंट्रोल नहीं कर पाया है। ये सुनते ही हारुटा की फट जाती है, but baby it's too late because general Mahoraga Is here. और ये एनिमे वाले mahoraga को मागो क्यों बोल रहे हैं? हमारी प्रोनाउंसिएशन खराब है इनकी। और इस साले की एंट्री भी कितनी खतरनाक हुई, भेड़िए हाउलिंग कर रहे हैं, साला जमा हुआ होता है उससे निकलता है। हमारे डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार की एंट्री तो बड़ी हुई है, देखते हैं लड़ता कैसे है वो। अब mahoraga आ चुका है और सामने हारुटा है, जो देखते ही हारुटा समझ जाता है कि मेगुमी ने उसको एक रिचुअल के अंदर फंसा दिया। सिंपल बात बोले तो अब मेगुमी और हारुटा को मिलकर mahoraga को पेलना पड़ेगा। एंड मेगुमी नोज वो अभी ऐसा कर सकता नहीं because वो बहुत क्रिटिकल कंडीशन के अंदर है, इसलिए वो इतादोरी को सॉरी बोलता है। और तभी mahoraga is like अबे साइड और साले मैं मेन कैरेक्टर हूँ। दूसरी साइड सुकुना mahoraga की प्रेजेंस सेंस कर लेता है और वो फटाक से यहाँ पे पहुंचता है। वो mahoraga को देखते यहाँ की सारी सिचुएशन समझ जाता है और वो mahoraga से भिड़े इससे पहले वो एक्सटर्नल रिवर्स कर्स को यूज करके हमारे मेगुमी को हील करता है कि एटलीस्ट वो जिंदा रहे, मरे नहीं, because Sukuna को उससे कुछ तो काम है। ओए ओए मांगा वालों हंसो मत। देखो सुकुना इस रिचुअल का पार्ट नहीं है, काइंड ऑफ वो आउटसाइडर है। तो मतलब अगर सुकुना mahoraga को पेल देता है तो ये रिचुअल नल एंड वॉइड हो जाएगा और mahoraga बाय बाय हो जाएगा। सिंपल बात बोले तो मेगुमी बच जाएगा। सुकुना और mahoraga भिड़े उससे पहले हारुटा की कर्स टेक्निक रिवील करी जाती है, जो बहुत ईजी है समझना। इसके फेस पे छह मार्क्स है जो बेसिकली मिरेकल है। मान लो इसने कॉइन फ्लिप करा और वो कॉइन सीधा लैंड कर गया, सो वो काइंड एक मिरेकल हो गया। सो इसके छह में से एक मार्क भर जाएगा और जब भी इसकी लाइफ किसी क्रिटिकल कंडीशन के अंदर होएगी वो मार्क यूज होएगा, मतलब आप मार्क गायब हो जाएगा और ये उस क्रिटिकल कंडीशन से बाहर आ जाएगा। जब नानी ने इसे कूटा था वो वाला एपिसोड फिर से देखना और तुम रियलाइज करोगे इसकी धीरे धीरे एक लाइन यहाँ पे गायब हो रही थी जब जब नानामी ने इसे पंच कर रहा था तब तब। इसी का टेक्निक खत्म और अब फाइनली शुरू होती है general Mahoraga versus king of curses की बैटल। पहले mahoraga अपने ब्लेड से अटैक करता है सुकुना के ऊपर, जो सुकुना इजीली रोक लेता है और कुछ पंचेस और डिसमेंटल से इसको उड़ा देता है। बट वो स्ट्रॉन्गेस्ट शिनिगामी है फॉर अ रीजन, वो वापस जरूर आएगा और आता भी है। और तभी सुकुना बताता है कि उसका ब्लेड एक नॉर्मल ब्लेड नहीं है, वो ब्लेड स्पेशल है क्योंकि उस ब्लेड के ऊपर पॉजिटिव एनर्जी चढ़ी हुई है। सिंपल बात, अगर उस ब्लेड ने किसी कर्स स्पिरिट को टच तक कर दिया तो वो कर्स स्पिरिट बूम हो जाएगा, क्योंकि कर्स स्पिरिट होती क्या है, नेगेटिव एनर्जी, और पॉजिटिव एनर्जी आई तो उस कर्स स्पिरिट का दिवाली बन जाएगा। इसके बाद सुकुना और mahoraga की इतनी बढ़िया बैटल स्टार्ट होती है। इनकी बैटल देख के मुझे एवेंजर्स की याद आ गई कि दुश्मन को पीटे उससे ज्यादा इन्हें बिल्डिंग तोड़ने में मजा आता है। अरे इतनी डिस्ट्रक्शन करते हैं दोनों, आसपास की बिल्डिंग वगैरह गलत ही लेवल पर डिस्ट्रॉय हो रही होती है। और ऐसा नहीं कि सुकुना ओवर पावर कर रहा है mahoraga को, ना ना ना, mahoraga इसे काफी अच्छी खासी बैटल देता है, इवन इसको पंच करता है और ये दो तीन बिल्डिंग दूर जाके पड़ता है। और इस पूरी फाइट का मेरा one of the best moment जब mahoraga एक साथ इतने सारे पंचेस थ्रो करता है और सुकुना इजीली सबको रोक लेता है। किंग ऑफ कर्सेस है भाई वो। इसके बाद सुकुना फिर से एक डिसमेंटल मारता है, मतलब उसका स्लैश अटैक, और mahoraga के सर के ऊपर जो धर्म चक्र है वो घूमता है। उसका घूमने का मतलब है सुकुना के एल लगने वाले। वो घूमा मतलब mahoraga ने सुकुना का डिसमेंटल अटैक को अडेप्ट कर लिया। ना ये अडेप्ट करने वाली क्या चीज है भाई, देखो काइंडा यही mahoraga का एक ट्रंप कार्ड है। अगर mahoraga कोई भी अटैक मारा और mahoraga उससे नहीं मारा तो mahoraga धीरे धीरे ओवर टाइम उस अटैक को अडेप्ट करना शुरू कर देगा। विद टाइम वो उस अटैक को अडेप्ट करता रहेगा और एक पॉइंट आएगा जब mahoraga कंप्लीटली उस अटैक को अडेप्ट कर लेगा। mahoraga धर्म चक्र एक बार घूमेगा और उसके बाद mahoraga उस अटैक पे कोई इफेक्ट नहीं होगा।
एक चीज और, mahoraga खाली अटैक्स नहीं, हर एक चीज अडेप्ट कर लेता है। लात घूसा कोई भी टाइप का अटैक हर एक चीज अडेप्ट कर सकता है ओवर टाइम। और हाँ, अगर अब तुम्हारे माइंड में आया कि इसको हराया कैसे जाए फिर, क्योंकि ये तो अटैक्स को अडेप्ट कर रहा है साला, तो इसको हराने के लिए कोई ऐसा अटैक मारना पड़ेगा जो mahoraga को वन शॉट कर दे। मतलब कोई इतना स्ट्रॉन्ग अटैक जो mahoraga झेल ही ना पाए, झेल पाएगा ही नहीं तो अडेप्ट भी नहीं कर पाएगा और बाय बाय हो जाएगा। इसके बाद जो उनकी बैटल स्टार्ट होती है पर नेक्स्ट लेवल, सालों ने कसम खाई है पक्की बात की, एक दूसरे को मारना तो छोड़ो, आसपास डिस्ट्रक्शन करना ज्यादा जरूरी है। साले बिल्डिंग तोड़ रहे हैं, दूसरे को बॉल की तरह फेंक रहे हैं। mahoraga ने तो सुकुना पे मेट्रो ही फेंक दी, और चाहे आसपास सिविलियंस भी हो, but they both don't give up, they are going all out. और सीरियसली सुकुना कुछ ज्यादा डिस्ट्रक्शन करता है यहाँ तो, लाइक उसके स्लैशेस तो कहीं भी जा रहे हैं, इवन सारे ने प्लेन तक काट दिया, प्लेन तक क्रैश होने आ गए यहाँ पे। अमेरिका में 9/11 होता, सुकुना ने 11 17 करा दिया। और इस फाइट के शुरू में mahoraga थोड़ा बहुत पेल रहा था ना सुकुना को, बस उसका पेलना इतना ही था, because major fight के अंदर काइंडा सेकंड हाफ के अंदर mahoraga पिट ही रहा है बस। सही में बेचारे की बड़ी बेकार किस्मत है वैसे, पता नहीं कितने सालों बाद समान हुआ होगा बेचारा। और होते सामने कौन खड़ा है, किंग ऑफ कर्सेस। वैसे एक चीज जो मांगा के अंदर बताई गई थी, मांगा में सुकुना इस बैटल के अंदर ये बोलता है कि जब पहली बार Sukuna वर्सेस मेगुमी हुआ था सीजन 1 के अंदर, अगर तब मेगुमी समन कर देता mahoraga को तो सुकुना उसे नहीं हरा पाता, because उस टाइम सुकुना 3 फिंगर सुकुना था और इस टाइम 15 फिंगर सुकुना है। और हाँ, इसके बाद भी सुकुना नहीं रुकता, जानते हुए कि mahoraga उसके स्लैश को अडेप्ट कर चुका है। अब जो भी स्लैश लगे mahoraga के ऊपर वो ऑब्वियसली डिफ्लेक्ट हो जाएंगे, मतलब mahoraga को उन अटैक से कोई इफेक्ट नहीं होने वाला, बट आसपास साले ने तबाही कर दिया नेक्स्ट लेवल की। वैसे अगर तुम सोच रहे हो कि सुकुना बिना बात के आसपास तबाही कर रहा है तो नहीं, ये तबाही करना भी सुकुना के एक प्लान का ही पार्ट है, लाइजन बन रहे तो। और हाँ, mahoraga को स्लैश से कुछ हो नहीं रहा, so it's time for domain expansion. Sukuna अपना डोमेन एक्सपेंशन मेलोवेरेंट श्राइन निकालता है और हमें उसके डोमेन एक्सपेंशन के बारे में बताया जाता है कुछ अलग चीजें। जैसे उसका डोमेन एक्सपेंशन काफी यूनिक है because वो एक ओपन डोमेन है। ओपन डोमेन बोले तो कोई बाउंड्रीज नहीं है, जैसे नॉर्मल डोमेन के अंदर होता है ना कि बाहर से तोड़ा जा सकता है, इसका तो कुछ नहीं हो सकता। इसका एक ओपन डोमेन है जिसका एक रेंज है जो कि है 200 मीटर, और मेगुमी भी उस रेंज के अंदर है, इसलिए सुकुना थोड़ा कम खोलता है, मतलब अराउंड 140 मीटर्स खोलता है। Now if you think कि डोमेन से मारना तो mahoraga को है, तो अगर 200 मीटर भी खुल जाए तो क्या दिक्कत है, यूं अटैक तो mahoraga पे मारना है ना, बात तो सही है, बट सुकुना का डोमेन ऐसे वर्क नहीं करता। उसके डोमेन में रेंज में जो भी चीजें हैं हर एक चीज कट जाएगी। ऐसे ही होता है रोड से लेके बिल्डिंग, हर एक चीज कट रही होती है इंक्लूडिंग सिविलियंस। साथ में mahoraga भी, बट उस पर कोई इफेक्ट नहीं होता इसके डोमेन एक्सपेंशन का। ऐसा क्यों? Because Sukuna का जो डोमेन एक्सपेंशन है मेलोवरेंट श्राइन, उसके अंदर भी सुकुना मारता स्लैशेस ही है, जिसकी शॉर्ट हिट तो है कि मतलब लगेगा तो लगेगा, बट mahoraga ऑलरेडी स्लैशेस को अडेप्ट कर चुका है, तो उसको इन स्लैशेस से कुछ नहीं होने वाला। तो सुकुना के डोमेन का भी कोई फायदा नहीं है इसके ऊपर। तो mahoraga को हराने के लिए अब कोई नया अटैक निकालो, और कोई ऐसा अटैक जो वन शॉट करे इसको। तो सुकुना तभी निकालता है वो फ्लेम वाला अटैक जिससे उसने जो को हराया था। और सुकुना इस अटैक की इंटेंसिटी इतनी ज्यादा बढ़ाता है कि आसपास चीजें पिघलने लग जाती हैं, लाइक आसपास भी नहीं काफी दूर भी चीजें पिघलने लग रही हैं। और यही अटैक होता है जिससे mahoraga हार जाता है। सिंपल बोले तो mahoraga इस अटैक को झेल ही नहीं पाया, खत्म हो गया, भस्म साला। बट सुकुना ने बहुत मैसिव डिस्ट्रक्शन करी है इस फाइट के अंदर। आगे सुकुना मेगुमी को सेफ जगह छोड़ देता है, जहां उसने तबाही करी थी वहां पे आता है, वहां पे ये गधा भी खड़ा होता है, इसको बोलता है चल दफा हो, बट इतने लोग मार दें तो एक और मार देते हैं, क्या जा रहा है। और सुकुना इस साले को वर्टिकली काट देता है और ये साला गलत टाइम पे इतना लकी निकला कि इसके वो छह के छह मिरेकल सारे गायब। सो वो इसे बचाने वाले और ये भी यहीं पे खत्म। सुकुना वापस इतादोरी के अंदर चेंज होता है और इतादोरी तो भाई टूट जाता है। इतादोरी होश में आ चुका है और उसको अब रियलाइज होता है कि सुकुना ने यहाँ पे क्या करा है। सुकुना ने जितने भी लोग मारे हैं शुरू से लेके अब तक इतादोरी को हर एक वो मूवमेंट दिख रहा होता है अपने आगे। साथ में इसके सामने क्या है, एक बहुत बड़ा एम्प्टी स्पेस, लाइक साले ने जमीन तक उड़ा दी, वॉइड बना दिया साले ने। इतना सब देख के ऑफकोर्स इतादोरी टूट जाता है, साला उल्टी तक कर देता है और वो इस सब के अंदर खुद ही गलती ही निकालता है। वो बेसिकली खुद को कोसता है कि मैं इतना वीक हूँ कि मैंने सुकुना को अपनी बॉडी के ऊपर टेक ओवर लेने दिया, टेक ओवर करने दिया। वो ये तक बोल देता है कि मरना इन लोगों को नहीं, मरना मेरे को चाहिए था। My boy is sad. और एपिसोड के एंड में हम नानामी को भी देखते हैं जो जिंदा तो है बट लाइक आधा जिंदा है, और सवाल यह है कि कब तक जिंदा रहेगा वो, जानने के लिए अपनी चैट की वीडियोस देखते रहें। तो हम ये complete explanation of Sukuna versus Mahoraga battle, साथ में मिरेकल वाले ही कर नहीं बता दी मैंने तुम लोगों को, साथ में मैंने mahoraga के बारे में काफी डिटेल्स दे दी। तो मैं ये वाली वीडियो इतनी, thanks for watching और I hope तुम्हें मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो। अगर तुम्हें जानना है सुकुना वर्सेस टूल्स की बैटल में क्या होता है, वीडियो तुम्हारे सामने है। साथ में बोरो टू ब्लू वाटर चैप्टर 4 भी आ चुका है, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। मैं मिलता हूं तुम लोगों से कल विद एन इंटरेस्टिंग वीडियो।